नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Teaching Wallah पर। मेरा नाम कमलदीप सिंह है। एक और महत्वपूर्ण इंफॉर्मेशन लेकर मैं आप सभी के सामने आया हूं। ये इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग है आपके JTET के फॉर्म एप्लीकेशन को लेकर। आप सभी लोग JTET के फॉर्म में अप्लाई कर रहे हैं और वहां पर आप सभी को साइट थोड़ी सी क्रैश होती दिख रही है, ठीक है। तो आ, काफी लोगों का ये समस्या था कि पेमेंट नहीं कर पा रहे थे वो लोग, और आ, साथ के साथ में आ, जो था फॉर्म भी अच्छे से फिल नहीं कर पाया था आप लोगों ने। तो इसी चीज को मद्देनजर रखते हुए आपके जो झारखंड टेट है आपका, जो JTET है आपका, उसके एप्लीकेशन की जो डेट है उसको आगे बढ़ा दिया गया है। अब वो डेट क्या है, किस डेट तक आप फॉर्म फिल कर सकते हैं, आ, ये मैं आपको एक बार एक्सप्लेन कर देता हूं यहां पर। तो आइए लेके चलते हैं। सबसे पहले आपको, आप खुद देख सकते हैं ये ऑफिशियल वेबसाइट का ही पार्ट है। System will remain offline from 21/8/2024 12 hours to 21/14 hours, यानी कि दोपहर 12 बजे से लेके 2 बजे तक आपका जो सिस्टम था, जो साइट थी, वो बंद रही किसी रीजन की वजह से आज, ठीक है, इक्कीस तारीख को, ठीक है। आ, ये दो, दो घंटे बंद रहेगी, इसमें आप जो है एप्लीकेशन अप्लाई नहीं कर पाएंगे। इसीलिए इन्होंने क्या कर दिया है, application form filling last date has been extended till 26 अगस्त 2024, ठीक है। तो 26 अगस्त के रात तक आप जो है फॉर्म को फिल कर सकते हैं, आ, अपने JTET के फॉर्म को। तो आप लोगों में जितने भी लोगों का ये आ, समस्या था कि वो लोग फॉर्म फिल नहीं कर पा रहे थे, तो उनके लिए एक बड़ी खबर है कि आप सभी लोग अब 26 अगस्त तक अपने फॉर्म को फिल कर सकते हैं और साथ के साथ में जो भी जरूरी डिटेल्स थी वो वहां पे आप डाल सकते हैं। पेमेंट नहीं किया है आपने तो पेमेंट भी कर सक-, कर सकते हैं, ठीक है। तो ये एक लेटेस्ट खबर थी JTET के रिगार्डिंग। आप लोग काफी परेशान थे इस चीज को लेके। देखो, आप में से बहुत सारे लोग तैयारी कर रहे हैं आपके झारखंड टेट के लिए, और JTET के लिए आपको प्रिपरेशन करने के लिए अगर आ, सही तरीके से, स्ट्रेटेजिकल तरीके से हमारे साथ जुड़ना है तो आप कैसे जुड़ सकते हैं। तो JTET को लेकर हम लोगों ने बैचेस लॉन्च करे हैं, पीडब्ल्यू की ऐप पर आप हमारे साथ कनेक्ट कर सकते हैं। आ, ये बैचेस आपको <clears throat> मिल जाएंगे प्राइमरी के लिए and math and science batch मिल जाएगा आपको अपर प्राइमरी के लिए, ठीक है। तो दोनों ही पेपर के लिए बैचेस हमारे पास अवेलेबल हैं JTET में, आप हमारे साथ जुड़ के अपनी प्रिपरेशन को और बेटर यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। कॉम्बो बैचेस भी अवेलेबल हैं, जो लोग दोनों पेपर के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, चाहे सोशल साइंस हो चाहे किसी भी एग्जाम के लिए हो, तो वो हम लोग अभी आपको प्रोवाइड करा रहे हैं। तो आप लोग अगर तैयारी कर रहे हैं झारखंड टेट के लिए तो आप फिजिक्स वाला के साथ, Teaching Wallah के साथ जुड़ के अपनी प्रिपरेशन को आगे बढ़ा सकते हैं और साथ के साथ में मैक्सिमम स्कोर करके पहले ही अटेम्प्ट में एग्जाम को क्वालिफाई कर सकते हैं। तो भाई आप सभी के लिए खुशखबरी है कि आप लोगों का जो exam date है वो 26 तारीख तक एक्सटेंड हो गया, 26 अगस्त तक आप यहाँ फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो परेशान मत होइएगा, वेट कीजिएगा, 2 बजे के बाद साइट दोबारा से एक्टिव हो जाएगी, आप फॉर्म को फिल कर पाएंगे। सो ऑल the best, जुड़े रहिए Teaching Wallah के साथ। नमस्कार, धन्यवाद, thank you.